हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आज हम लोग क्लास नाइन्थ का weekly test science का वेरी वेरी important Question देखने वाले हैं। आप लोगों का कल यानी कि 9 अक्टूबर 2023 को weekly test है। आप अच्छी तरीके से टेस्ट का तैयारी कीजिएगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को वेरी वेरी important Question बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ हो सकेगा। मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि इस बार ऑब्जेक्टिव के साथ साथ सब्जेक्टिव एग्जाम भी होगा और आप लोगों को मैं यहाँ पर very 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 important question आप लोगों को बताने वाला हूँ, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों। तो अच्छी तरीके से तैयारी कर लीजिएगा और पूरा वीडियो को देख कर जाइएगा ताकि टेस्ट में आपका फुल मार्क्स आ सके। तो चलिए बिना देर के हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन है आप यहाँ देख सकते हैं, अ, दस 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 क्वेश्चन है और दो दो मार्क्स का है, ठीक है, टोटल बीस नंबर का है। पहला क्वेश्चन देखिए, विटेकर द्वारा सभी जीवों को कितने जगत में बांटा गया है? विटेकर द्वारा सभी जीवों को कितने ग्रुप में बांटा गया है बताना है। मैंने आपको पहले भी ये क्वेश्चन ऑलरेडी करा दिया है, ठीक है। पहला ऑप्शन है तीन ऑप्शन तीन ग्रुप में, या दूसरा ऑप्शन है चार ग्रुप में, तीसरा ऑप्शन है पांच ग्रुप में, चौथा ऑप्शन है दस ग्रुप में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर दूसरा, ऑप्शन नंबर यहाँ तीसरा होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर बी लिखा हुआ है बट ये सी होगा, ऑप्शन नंबर तीसरा। पांच ग्रुप में बांटा गया है, इतना याद रखिएगा, पांच ग्रुप में, ठीक है। ऑप्शन कोई भी रहे, ए बी सी डी कुछ भी रहे, बट यहाँ पर पांच ग्रुप में बांटा गया है। फिर देखिए सेकेंड क्वेश्चन, नीला हरित शैवाल है। नीला हरित शैवाल ब्लू ग्रीन एल्गी किसको बोलते हैं? ऑटोट्रॉपिक होता है या हेटेरोट्रॉपिक होता है, बोथ होता है या नन ऑफ these. तो देखिए ब्लू ग्रीन एल्गी यानी कि नीला या नील हरित शैवाल ऑटोट्रॉपिक होता है, स्वपोषी होता है। ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा। अच्छी तरीके से इसको याद कर लीजिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट तीसरा नंबर, प्रोटोजोआ किस प्रजाति के जीव हैं? प्रोटोजोआ किस प्रजाति के जीव हैं? मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई या प्लांटी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, प्रोटिस्टा। प्रोटोजोआ प्रोटिस्टा प्रजाति का जीव है, इसको भी आपको याद कर लेना है। फिर देखिए नेक्स्ट चार नंबर, पाइनस और साइकस। पाइनस और साइकस हैं तो कौन सा, अ, क्लास में आते हैं इसको बताना है। तो देखिए पहला ऑप्शन है थेलोफाइटा, दूसरा है ब्रायोफाइटा, तीसरा है टेरिडोफाइटा, चौथा है जिम्नोस्पर्म। तो देखिए साइकस और अब जो पाइनस है, साइकस या पाइनस, पाइनस या साइकस दोनों कोई दिक्कत है नहीं, तो ये जो है ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, जिम्नोस्पर्म के अंदर में आते हैं। इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिए, प्रैक्टिस कर लीजिए और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। अब देखिए नेक्स्ट फाइव नंबर, फाइव नंबर का क्वेश्चन है, यूकैरियोटिक बहुकोशिक और विषमपोषी जीवों को रखा गया है, किसमें रखा गया है? जिसे इंग्लिश में इसको हम लोग बोल सकते हैं eukaryotic multicellular and heterotrophic organism has been included in, किसमें रखा गया है? प्लांटी में रखा गया है, एनिमिलिया में रखा गया है, फंगी में रखा गया है या मोनेरा में रखा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, एनिमिलिया में रखा गया है, इसको याद कर लीजिएगा, एनिमिलिया। फिर देखिए नेक्स्ट छः नंबर, गुरुत्वाकर्षण बल की खोज किसने की थी? बहुत ईजी क्वेश्चन है, आर्किमिडीज ने या न्यूटन ने या गैलीलियो ने या इनमें से कोई नहीं। तो गुरुत्वाकर्षण, ठीक है, गुरुत्वाकर्षण मैंने आप लोगों को बताया भी था कि न्यूटन का लो, उसमें गुरुत्वाकर्षण था, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला सात नंबर, सात नंबर का क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक जी का मान क्या होगा? ये वीडियो मतलब पिछला जो वीडियो था उसमें ये क्वेश्चन आप लोगों को दिया था, आज रिपीट हो जा रहा है, तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप याद कर लीजिएगा इसको। यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square K G square. दूसरा ऑप्शन है six point six seven into ten to the power minus ten newton metre square के पर के जी स्क्वायर। और तीसरा ऑप्शन देखिए six point six seven into ten to the power twelve newton metre square पर के जी स्क्वायर। और चौथा ऑप्शन देखिए six point six five into ten to the power minus nine newton metre square पर के जी स्क्वायर। तो देखिए यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हुआ होगा, इसका मैं आंसर आप लोगों को बता दे रहा हूँ, six point six seven into ten to the power minus eleven फिर न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर, यानी कि यहाँ पर माइनस टू लगेगा। यहाँ पर आप ध्यान दीजिए ऑप्शन नंबर पहला सही हो सकता था, लेकिन यहाँ पर देखिए माइनस टू आपको नहीं दिखने को मिलेगा और आंसर में माइनस टू यहाँ पर लगना ही लगना है, ठीक है। तो ये वैल्यू का आप याद कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं हम लोग अब आठ नंबर। आठ नंबर का क्वेश्चन है, किसी वस्तु का चंद्रमा पर भार पृथ्वी पर इसके भार का होता है, यानी कि पृथ्वी पर कोई वस्तु है उसको चंद्रमा पर ले जाएंगे तो चंद्रमा में उसका भार कितना गुना हो जाएगा? छः गुना हो जाएगा, दस गुना हो जाएगा, एक बटे छः गुना हो जाएगा, एक बटे दस गुना हो जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, एक बटे छः गुना हो जाएगा। यानी कि कोई वस्तु चंद्रमा में आ, कोई वस्तु पृथ्वी में छः के जी है, चंद्रमा में ले जाइएगा तो वहाँ एक के जी का हो जाएगा, यानी कि छठा भाग हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट अगला नौ नंबर, दाब का एसआई मात्रक पास्कल होता है जो निम्न के बराबर है। पास्कल होता तो है लेकिन वो किसके बराबर होता है यहाँ पर पूछा गया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए पहले ऑप्शन देख लेते हैं हम लोग। पहला ऑप्शन देखिए किलोग्राम मीटर स्क्वायर, दूसरा न्यूटन मीटर स्क्वायर, तीसरा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर और चौथा है न्यूटन स्क्वायर मीटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, न्यूटन मीटर स्क्वायर। इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर देखिए दस नंबर, घनत्व का एसआई मात्रक है। घनत्व का एसआई मात्रक क्या है? पहला ऑप्शन है न्यूटन मीटर क्यूब, दूसरा ऑप्शन है न्यूटन मीटर स्क्वायर, तीसरा ऑप्शन है केजी पर मीटर क्यूब और चौथा ऑप्शन है केजी मीटर क्यूब। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, केजी पर मीटर क्यूब। इसको भी आप लोगों को याद कर लेना है। हम लोग चलिए कुछ सब्जेक्टिव इंपॉर्टेंट Question देख लेते हैं। जैसे देखिए एक यहाँ पर इंपॉर्टेंट Question है, प्रकाश संश्लेषण करने वाले एक कोशिका यूकैरियोटिक के जीव को आप किस जगत में रखेंगे? तो इसका उत्तर हो जाएगा प्रोटिस्टा में। Question इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को याद कर लेना है। फिर अगला जो इंपॉर्टेंट Question है हमारा, देखिए पादप जगत के प्रमुख वर्ग कौन से हैं, इस वर्गीकरण का क्या आधार है? तो इसका उत्तर आपको इस प्रकार लिखना है, पादप जगत को पांच प्रमुख वर्गों में बांटा गया है, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म तथा एंजियोस्पर्म। पुष्पों की उपस्थिति अनुपस्थिति, बीजों की उपस्थिति अनुपस्थिति, बीजों पर आवरण का होना न होना एवं बीजों का एक बीजपत्री होना अथवा द्विबीजपत्री होना आदि इस वर्गीकरण के प्रमुख आधार हैं। यहाँ पर क्लियर नहीं दिख रहा होगा तो जो मैंने पढ़ा है इसको आप लिख लीजिए और याद कर लीजिएगा। आप अपने सभी आंसर लिख सकते हैं, अपना बुक में या नोट में बनाए हैं तो वहाँ से आप आंसर लिख सकते हैं। फिर देखिए अगला एक important Question देखते हैं, गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम बताइए। गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम बताना है। तो देखिए इसका उत्तर, ब्रह्मांड का प्रत्येक पिंड प्रत्येक अन्य पिंड को एक बल से आकर्षित करता है, जो बल उन दोनों पिंडों के द्रव्यमान के गुणनफल का सीधा समानुपाती एवं उसके बीच की दूरी के वर्ग का व्युत्क्रमानुपाती होता है। यह बल दोनों पिंडों को मिलाने वाली रेखा की दिशा में लगता है। और इसको आप बना लीजिएगा, यहाँ पर जिस प्रकार डायग्राम है बना लीजिएगा, अच्छी तरीके से इसको प्रैक्टिस कर लीजिए। मैंने ये Question I think पिछला वीडियो में भी दिया था, अच्छी तरीके से इसको आप याद कर लीजिएगा ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो आपका एग्जाम में। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। और एक important Question है, देखिए पक्षी वर्ग एवं स्तनपायी वर्ग के जंतुओं में क्या अंतर है। देखिए तो इसका पक्षी वर्ग इस तरीके से आप लाइन खींच लीजिएगा, इधर स्तनधारी वर्ग या स्तनपायी वर्ग। देखिए पहला पक्षी वर्ग में इनमें पंखों का बाह्य कंकाल पाया जाता है। फिर देखिए दूसरा, ये अंडे देते हैं। फिर तीसरा देखिए इनकी हड्डियां खोखली होती है। वहीं पर देखिए स्तनपायी वर्ग में पहला नंबर, पहला नंबर है, इनमें बाह्य कंकाल के स्थान पर बाल पाए जाते हैं, जैसे हम लोग इंसान में या भेड़ बकरी में। फिर देखिए दूसरा, ये अधिकतर बच्चों को जन्म देते हैं, ठीक है। फिर तीसरा देखिए इनकी हड्डियों में मज्जा भरी होती है। तो इस तरीके से आप इसका आंसर लिख लीजिएगा और अच्छी तरीके से इसको प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। तो चलिए मैं आप लोगों को और कुछ कुछ important Question बता दूं जिससे आपका जो टेस्ट है वो और अच्छी तरीके से हो जाए। उसका आंसर आप खुद से कर लीजिएगा। बस मैं यहाँ पर Question बता रहा हूँ, मैं अभी झारखंड में नहीं हूँ इसलिए मैं आप लोगों को ज़्यादा आंसर नहीं बता पाऊँगा। बस जितना हो, हो सक रहा है मुझसे अभी इस सिचुएशन पर मैं उतना आप लोगों को हेल्प कर दे रहा हूँ।
तो अगला आप लोगों का क्वेश्चन रहेगा, ये देखिए बारह नंबर, एक वस्तु का द्रव्यमान दस के जी है, पृथ्वी पर इसका भार कितना होगा, ये आप अपने से कर लीजिएगा। फिर अगला है देखिए उत्प्लावकता से आप क्या समझते हैं, इसको भी आप अपने से कर सकते हैं। बाकी सब कुछ मैंने आप लोगों को बता ही दिया है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा, ताकि उनको भी इस वीडियो का लाभ हो सकेगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों को weekly test का important Question अपलोड करके दूंगा और साथ में इसका आंसर भी आप लोगों को, मतलब जब टेस्ट हो जाएगा उसके बाद इसका आंसर मैं आप लोगों को बता दूंगा। फिर आप लोगों के लिए जब बोर्ड एग्जाम आएगा उस समय भी आप लोगों के लिए very very important question upload कर दूंगा, जिससे आप लोगों का काफ़ी अच्छा प्रिपरेशन हो सके। आज के लिए इतना ही। Thank you for watching video, have a good day.